स्वस्थ रहने के पंद्रह नियम। नंबर एक, प्रातःकाल शौच जाने से पूर्व एक गिलास पानी पिया कीजिए। इससे दस्त साफ होता है और रात का बिना पचा हुआ भोजन पचने में सहायता मिलती है। नंबर दो, आपके लिए हल्का व्यायाम आवश्यक है। सुबह शाम तेज चाल से दोनों हाथों को हिलाते हुए सीना निकालकर काफ़ी दूर तक टहलने जाया करें। यह टहलना इतना होना चाहिए कि शरीर में गर्मी काफ़ी बढ़ जाए और थोड़ा पसीना तक झलक आवे। कमज़ोर आदमियों के लिए यह सर्वोत्तम व्यायाम है। इससे समस्त रक्त का दौरा तेज होता है, कल पुर्जे ठीक प्रकार काम करने लगते हैं। नंबर तीन, प्रातःकाल की सजग धूप शरीर पर लिया करें। इससे रोगों के कीटाणु नष्ट होते हैं और जीवनी शक्ति प्राप्त होती है। नंबर चार, स्नान से पूर्व शरीर पर धीरे धीरे तेल मालिश किया करें। गर्मी के दिनों में सरसों का और जाड़े के दिनों में तिल का तेल का प्रयोग करना चाहिए। तेल मालिश एक बड़ा ही उपयोगी व्यायाम है। नंबर पाँच, आप ऐसे स्थान में स्नान किया करें जहाँ खुली हवा के झोंके न लगते हों। एक मोटे खुरदरे तौलियों को पानी में भिगोकर उससे धीरे धीरे बहुत देर तक सारे शरीर को रगड़ते रहें, जिससे त्वचा लाल हो जाए और शरीर के सारे छिद्र खुल जाएं। इससे शरीर के भीतर की विषैली गर्मी बाहर निकल जाती है और त्वचा तथा मांसपेशियों का व्यायाम हो जाता है। बीमार आदमी चारपाई पर पड़े पड़े भी गर्म पानी में तौलिए भिगोकर घर्षण स्नान कर सकते हैं। नंबर छः, नाश्ता करना छोड़ दें, करना ही है तो दूध पिएं। मट्ठा, नींबू का शरबत आदि कोई पतली चीज़ थोड़ी मात्रा में ले लें। दोपहर और शाम दो बार ही नियत समय पर भोजन किया करें। भूख से कम खाएं। प्रत्येक ग्रास को इतना चबाएं कि वह खूब बारीक पिस जाए। पेट को एक चौथाई खाली रखना चाहिए। हंस हंस कर खाने वाले और दिन भर बकरी की तरह मुंह चलाने वाले अपने दांतों से अपनी कब्र खोदते हैं। भोजन के साथ कम से कम पानी पीना चाहिए। नंबर सात, सुपाच्य स्वादिष्ट फल, साग तथा हरे अन्न हमारी सर्वोत्तम खुराक है। जो कच्चे नहीं खाए जा सकते उन्हें तथा पत्ती हर सागों को उबाल कर खाना चाहिए। मेवे भी पौष्टिक हैं। अन्नों को दलिया या खिचड़ी के रूप में रसीला बनाकर उबालकर रसीला बना लिया जाए तो वह रोटी की अपेक्षा हल्के रहते हैं। दूध, दही, मट्ठा तीनों ही उपयोगी हैं। तले हुए पूरी पकवान, मिठाइयाँ, चाट, पकौड़ी, जली भुनी चीज़ें सर्वथा हानिकारक हैं। भोजन ताज़ा होना चाहिए और स्वच्छतापूर्वक बनाना तथा खाना चाहिए।
नंबर आठ, चाय, दूध आदि कोई चीज़ गर्म न लेनी चाहिए और न बर्फ़ अधिक या बर्फ़ मिश्रित अधिक ठंडी चीज़ें सेवन करनी चाहिए। इससे दांत और आंत दोनों ही विकार उत्पन्न करते हैं। नंबर नौ, पानी खूब पिया कीजिए। जाड़े के दिनों में पाँच छः गिलास और गर्मी के दिनों में आठ से दस गिलास तो कम से कम पीना ही चाहिए। पानी एक साथ सड़ाके से नहीं पीना चाहिए, वरन घूँट घूँट कर पिएँ, जिससे मुँह की लार उसमें काफ़ी मात्रा में मिल जाए। दूध, मट्ठा आदि अन्य पेय पदार्थ भी इसी प्रकार पीने चाहिए। नंबर दस, चाय, तंबाकू, भाँग, अफीम, गांजा, शराब आदि नशीली चीज़ों से, हींग, गरम मसाला, मिर्च, लहसुन आदि उत्तेजक गरम पदार्थों से तथा मांस, मछली आदि अवच वस्तुओं से बचते रहना चाहिए। यह चीज़ें स्वास्थ्य को बिगाड़ने वाली हैं, इनका पूर्णतया त्याग करना न बन सके तो भी जितना कम किया जा सके उतना कर लेना चाहिए। नंबर ग्यारह, कपड़े जहाँ तक हो सके कम ही पहना करें, जो पहने वे कसे हुए ना हों। कड़ा शरीर से ज़्यादा वायु का स्पर्श होते रहना चाहिए। मुंह ढककर न सोएं, बिस्तर को धूप में सुखाते रहना चाहिए। जिसमें पसीना लगता है ऐसे शरीर का स्पर्श करने वाले कपड़ों को नित्य धोना चाहिए। नंबर बारह, कमज़ोर और बीमारों को ब्रह्मचर्य से रहना चाहिए ताकि शक्ति संचय हो। जितना कम काम सेवन किया जाए उतना ही अच्छा है। नंबर तेरह, रात्रि को जल्दी सो जाएं, सवेरे जल्दी उठें। अधिक रात्रि तक जागना और नेत्रों पर जोर डालने वाले काम करते रहना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। नंबर चौदह, आलस्य और अति परिश्रम दोनों ही बुरे हैं। अत्यधिक दिमागी काम करना स्वास्थ्य पर बुरा असर डालता है। चिंता, क्रोध, भय, निराशा, शोक, बेचैनी, घबराहट, ईर्ष्या, द्वेष, छल, कपट आदि मनोविकारों से बचना चाहिए, क्योंकि यह जिनके मस्तिष्क में रहते हैं उनका स्वास्थ्य चौपट कर देते हैं। नंबर पंद्रह, सप्ताह में एक दिन उपवास करना चाहिए। निराहार रहना सबसे अच्छा है। न हो सके तो एक समय फल, दूध आदि हल्की चीज़ें स्वल्प मात्रा में लेना उपवास है। यह भी न हो सके तो एक समय दलिया, खिचड़ी, साबूदाना आदि पानी में पकाए हुए अन्न ले सकते हैं। उपवास के दिन पानी खूब पीना चाहिए। यदि इच्छा हो तो पानी में नींबू, सोडा, नमक या शहद मिला सकते हैं।